नमस्कार आप देख रहे हैं केरियूस मैं हूँ आपके साथ सुरी चोहान दोहजार चौबिस के चुनावे माहौल में आपका स्वागत है लोगसभा चुनावे यूपी की 80 सीटों में सब की नजर है अमेठी और राय बरेली सीट पर अब सब की निगाहे टिकी हुई है दोनो 2019 में कॉंग्रेस ने अमेठी गड़ खो दिया और 2024 की लोगसभा चुनाव में आपताक अपना पित्याशे घोशित नहीं किया है सूत्रों के हवाले से खबर सामने आ रही है कि प्रियंका गांधी लोगसभा चुनाव दोहजार चौबिस में नहीं लड़ेंगी और राहूल गांधी राय बरेली से चुनाव लड़ने के मूड में नहीं है जानकारी के मुताबिक प्रियंका गांधी 2 मई को मध्य प्रदेश और 36 गड़ में 3 मई को उत्तर प्रदेश और गुजरात में चुनाव प्रचार का कारिक्रम रखा गया है बीजेपी की तरब से स्मृतिय र करार है कि क्या अमेठी और राय बरेली में कॉंग्रेस सब बीजेपी को वाकूवर देने जा रही है आखिर प्रियंका और राहूल ने अमेठी राय बरेली से दूरी क्यों बना ली है क्योंकि बीजेपी राय बरेली में पहले प्रत्याशिया गहुशित करने से बच रही है देखें ये रिपोर्ट लेकिन उमिद्वारों में राहुल प्रियंका का नाम सामिल है या नहीं ये सस्पेंस परकरार है। प्रियंका गांधी के सामने अमेठी और प्रियंका गांधी को राय बरिली से चुनाओ लड़ने का प्रस्ता हो दिया था। देखा जाए तो अब अमेठी और राय बरिली की सीट पर सस्पेंस बढ़ गया है। तो लोग सभा चुनाओ के दो चरण का मतदान संपन हो चुका है और ऐसे में तीसरे चरण को लेकर जो चुनाओ शोर है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है और इसे बीच पांच चरणों का मतदान बाकी है। लेकिन इस बीच चुनाओी माहौल में जो सबसे एहम चर्ण का विशे है वो दो सीटे हैं अमेठी और राय बरेली क्योंकि लगातार कहा जो रहा है कि राहूल गांधी नामांकन दाखिल काड़ सकते हैं यानि कि अमेठी सुमेद्वार घोशिता किया जा सकता है अला कि पा चुनाओी माहौल है अब सस्पिंस के स्थिती भी बरकरार है कि क्या आखिर अमेठी से कॉंग्रेस किसे उम्मीद्वार के तौर पर चुनाओी मैदान में उतारती है इसी को लेकर विस्तार से चर्चा करते हैं इस चुनाओी माहौल में कि 2024 का जो चुनाव है वो बेहद दल हमारे साथ बीजेपी नेता श्वेता दुबे जूर चुकी है स्वागत है आपका इस सर्च में शामिल होने के लिए वरिष्ट पत्रकार उपी मिश्ट्वा जी जूर चुके हैं आपका बहुत-बहुत स्वागत इस सर्च में शामिल होने के लिए शुरवात बीजेपी से क पहाँ जा रहा है क्योंकि आयोध्या जब दर्शन पोजन करने के लिए प्रियंका गांधी के जो पती हैं वाडरा पहुंचते हैं वहाँ पर तो वहाँ पर लगातार उनका जो एक बादचीत के दौरान इशारा मिलता है कि वो भी दावा ठोकते हुए अमेठी से नजर आ रह ही है तो बड़ी सस्पेंस अपूर अस्थती है क्या अब स्मृति इरानी को वापस से वो प्यार मेठी की जनता दे पाएगी चुनौती बड़ी है अब आई नहीं रहे हैं और नो की घोशन हुई है तब से रोज खबर आ रही है कहीं कि कॉंग्रेस के पार्टी के सदस्थ या कॉंग्रेस के उमीदवार नामांगन करने गए लेकिन वो हमारे भाजुपा में आ गए तो कहा है चुनौती बड़ी हमारी सुईकारिता है यहा अनके स्टार उमीदवार थे अमेठी और रायवरेली के वो भी तैयार नहीं है वो हिच के चार है क्योंकि उनको पता है कि वविश्ट क्या हुने वाला है और जब कल हमारी इसमर्ती इराणी जी ने अपना नामांकन किया तो अमेठी का जो जिला अध्यक्ष था वो हमारे ह जुलूस में था और इसमें ते इरानी जी का नमांकन करवा रहा था तो अब कुछ कहने को बचता है हमारे लिए बड़ी चुनोती नहीं है यह कॉंग्रेस के लिए बड़ी चुनोती है और इंडी गटबंदन के लिए बड़ी चुनोती है कि वो क्या करेंगे बलकुल जाहिर मैदान में वहाँ से पर्चवाद आखिल नहीं करेंगे तो अब इन दोनों का नाम अगर सामने नहीं आ रहा है तो तीसरा नाम कौन सा होगा जीजै जी कभी तो नाम उचल रहा है कॉंग्रेस तो परिवार वादी पार्टी है नाम है तो अमेठी और राइवरेज़ अर कार यस्थियार अंवी है ठीक है डॉक्तर जीए जुडे हुए है ओपीमिशरा जी करुक लेते हैं ओपी मिश्रा जी दो होट सित अन्मीठी और राइवरेली अब दोनों ही जिनको लेकर चर्चाएं जोरो पर थी अब वो साफ़तोर पर इंकार करते हुए नजर आ रहे हैं तो आब तीसरा ओप्शन अन्म्यूट करिएगा ओपी मिश्व जी आपको आवाज मल पा रही है जी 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 तीसरे ओप्शन के रोप में किसे देख पा रहे हैं अभी तो यह सस्पेंस है और जिस दिन परचाब वापसी का आखरी दिन होगा उसके चार से छे घंटे पहले इस बात की सूचना आ जाएगी कि कौन चुनाव लड़ने आ रहा है इसलिए अभी इस गलत ठह्मी में रहना कि कोई नहीं आ रहा है हमको वाप ओवर मिल गया अरे राइबरेली में अगर कांग्रेस ने नहीं परत्यासी गोशित किया तो भाजपा नहीं कहा गोशित कर दिया वेट एंड वाज़ की चलना आ है वो उनका इंतियार कर रहे हैं समय के इंतियार कर दिये दोनों जगों पर कांग्रेस का प्रत्यासी चुनाव लड़ेगा और वाज़ अमेठी में मैं अभी दो दिन अमेठी में रहा प्लेट में रखा हुआ हलवा नहीं इसमित रानी जी के लिए कि वो खाएंगी और चुनाव जी लिए लिए बहुत टफ फाइट होने जा रही बिलकुल लोगों का तो यहां तक कहना था चुकि राभुल गांदी यहां से चले गए थे इसलिए हमारी मजबूरी थी इसमित रानी जी को चुनाव जिता देनी लेकिन अगर कोई भी यह मानी सी बात है कोई हलका फुलका आदमी चुनाव लड़ने नहीं आ रहा है जो भी लड़ने आ रहे हैं वो उनका एक लेबिल है चुनाव जबर्दस्त होगा फाइट जबर्दस्त होगी नतीजा क्या होगा वो चार यून को आई इसलिए इस गलत फहमी में रहना कि कांग्रेस जो है आग गई है या राइबिलिस नहीं रड़े कि अमेठिस नहीं जो है वो चुनावी मैदान में है और अमेठी की जंता का मन क्या है कि अगर अमेठी में अभी तक कॉंग्रेस की तरफ से कोई प्रत्याशिया घुशित नहीं किया गया है श्वेता जी तो क्या माना जाए बीजेपी को क्या वोक ओवर मिल गया वैसे तो बीजेपी को वोक ओवर मिली रहा है लेकि जैसे कि हमारे वरिस्ट भाई साथ कह रहे है कि चुनाव बंदब राजनेतिक पार्टी है और कोई अलकाद भी नहीं आ रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा है कि जब क्या मद्दान की नामांकन की तिधी निकल जाएगी त जी नहीं, आप मुझे यह बताइए कि वो कौन सा सामाने जंता से ले लेंगे, पार्टी से किसी और से ले लेंगे, उन्हें तो परिवारबात की राजनिती करनी है और परिवार में किंती के ही दो-तीन लोग है, उन्हीं में से तो कोई एक आएगा, और कौन आजाएगा औ और इतना suspense किया हुआ है, बड़ा high voltage suspense drama जो है, वो कॉंग्रेस की तरफ से चल रहा है, जन्ता के साथ-साथ हमको भी इंतजार है कि कौन सा प्रत्यासी अवतरित होगा जो हमारे खिलाफ fight करेगा, और हम हलुआ नहीं समझ रहे हैं, हम कई की fight को हलुआ नहीं समझते हैं, मैं हमारे party संगटन में कोई बहुत बड़ा सारे कारे करता है, एक समान है, और सब एक ही तरह से जुनाव प्रचार कर रहे हैं, और सारे कारे हम कर रहे हैं श्वातर जी लेकिन अमेठी में इस बार जो है क्योंकि कॉंग्रिस का गल रही अमेठी की जनता की एक बार फिर से पुकार है कॉंग्रिस की प्रति वो रुजान देखने को मिल रहा है क्योंकि के नियूज ने जमीने इस्तर पर जाकर ग्राउंड जीरो पर भी अमेठी की जनता से बातचीत भी की है, मुखातिब भी हुए वो तमाम प्रतिक्रियाओं के आधार पर अगर बात की जाए तो इस बार देखा जाए तो भारतिये जनता पार्टी के लिए भी अमेठी सीट इतनी आसान नहीं होगी फते करना देखिए चुनाव जीतना कहीं भी सरल नहीं होता है और पिर जब जीते होई सीत होती है पाथ साल का राज होता है तो anti-incombensy परिवार की परंपरागत सीट रही है यह जिसको कहना चाहिए कि यह बहुत प्रतिक्षी सीट है इसके उम्मिद्वार की जनता को भी उतनी ही रहता है कि कौन यहां पर आने जा रहा है लेकिन हमने जमीनी तर पर काम किया है अमेरी से क्या पूरे देश में भारती जनता परोसा ने कोई जाती वेद करके कोई काम नहीं किया है सबक सा敦 सबका विकासी किया है तो निश्ट्री दुरूप से हम अपने कारों पर ही वोट मांगेंगे मोदी जी की गारंटी है और उसी गरे हम वोट मांग रहे हैं और यह हमें पूरा भरोसा है कि जनता हम उनके विश्वात पर गर्या उत्रेंगे और मोधी जी की काम आई की ठीक है हमारे साथ है वरिष्ट पत्रकार भी जुड़े हुए हैं उपी मिश्रा जी देखा जाए लगातार कहा जाता है कि जो विपक्षी पार्टियां है वो सामने आ रही है तो ऐसे में क्या कुछ राजनितिक समीकरण यहां पर बनते हुए नजर आ रहे हैं अगर चुनावी मैदान में कॉंग्रेस की तरफ से कोई प्रत्याशिया घोशित किया जाता है क्योंकि लगातार ये भी कहा जा रहा है कि प्यंका गांधी के पती भी ताल जहां तक चुनाव लड़ने की बाद रायवेली से कई सूत्रइश्चे हैं जो वी बता रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी के रास्तरी अद्यक्ष आधरनिये खरगे जी भी चुनाव मैदान में आ सकते हैं और एग्र वो चुनाव मैदान में आते हैं तो न केवाल गार्णих अम्रेटी पर भावित होगी बलकि पूरा उत्तरप्रदेश पर भावित होगा यह बात भारति जनता पार्टी को लोगों के समझ में आ जाने चाहिए सिर्फ मोधी जी के नाम पे चारे बाट इसमें ओट नहीं हो रहा है ओट इस समय हो रहा है या तो मोधी जी के पक्ष में या पिरोद में प्रतियासी का चेहरा भी देखा जा रहा है कि उसने अपने संसदिये छेत में कितने काम किये सिर्फ मोधी ये ने कतर दिया है ऐसा नहीं हो ना चुनाओ पूरे उत्तर प्रदेश में आप देख दी जा के हर जिगे पे ये पूछा जा रहा है कैंडिडेट से कि इन पांच वर्सों में आपने क्या किया है मोधी ये ने बहुत किया है बहुत बहुत धन्यवाद है उनको बनाई है लेकिन अए ये मेंबर आप परलेमेंट आप ने क्या किया ये भी तो लोग जानना चाहते हैं तो ये सवाल तो राइबिरेली भी पूछा जाएगा और रमेखी भी पूछा जाएगा पथर तो वो पहले फेगे ना जो खुद दूद का दुला हो पार्टी अंदा पार्टी कहां परिवाद बाद नहीं गिंती अगर गिनाना सुरू करें पूरी लिस्ट है लेकिन आपको तो सिर्फ एक टार्गेट करना है लेकिन पूरा प्रचार कांग्रेश का मोधी जी कर रहे हैं निगेटिव पॉब्रिसिटी ने एक बाद सुनिया गांधी को प्रधार मत्ती बनवाने तयानी कर देती आप अपना प्रचार करिए ना आप दूसरे प्रचार क्यों कर रहे हैं ठीक बाद श्वेता दुबेज जी हमारे साथ अलगातार बीजेपी प्रवक्ता जुड़ी हुई है देखा जाए इस बार राइवरीली में कॉंग्रेस हलाकि कॉंग्रेस की तरफ से तो दोनों ही होट सीटों पर प्रत्याशिया घोशित नहीं किये गए लेकिन भारती जनता पार्टी को इतना मंथन क्यूं करना पड़ रहा है और इतना वक्त क्यूं लग रहा है मैं पूर भाइस आपको कुछ जवाब देना चाहती हूँ आपने परिवारबात की बड़ी लंबी व्याक्या करी पाड़र कौन से जमीनी कारे करता है आप मुझे बताए वो क्यों चुनाव में अमेदान में आएंगे क्या कारे किया उन्होंने तो आप से पहस नहीं करना जाता हूं बिल्कुल इसमें अधर्वाइब मेरे पास पूरी लिस्ट है मुरे मेरे पास पूरी लिस्टा कितना बड़ा परिवार वादा ये तो सभी जानते हैं सुईदा जी कि मुझे नहीं लगता कि वरिष्ट पत्रकार को निष्पक्ष्टा के साथ पर बात रखने कादिकार है तो नीच गली चाय वाला ये शब किसने कहें हैं तो अमेदी से चुनाव लने आएंगे उन्हों उत्तर प्रदेश में किया गया है जो जुनाव लने आएंगे उस कार कि प्रत्याशी को कि सेच के बाद आना होता है और क्या उसके रूल्स होते हैं मुझे लगता है पार्टी बताने की जरूरत ही नहीं किसी को कुछ भी बोल सकती है कहीं भी कोई बयान दे सकती है राहूल जी लंदन में जाते हैं तो कहते हैं पूरे देश में पेट्रोल पड़ा हुआ है एक माचिस की जरूरत है वाह यह सब बयान तो इतने काभिले आरीव है कि क्या बताये जाए अब हम तुक मैं कुछ नही कुछ किया है या नए किया है हमने तो अपना कर लेके जनता के बीच पर रही है लेकिन अब बेहद चुनोतीपूर यह है कि जनता किस की गयरन्टी पर विश्वास करती है भरूसा करती है और मताजीकार अपने मतदान उस पक्ष में देती है जिस नाम की इतने जोड़ शोर से चर्चा हो रही थी राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वात्रा अमेठी और राय बरेली को लेकर लगातार सुर्ख्या सामने आए लेकिन फिर अंत में इस मनाही की क्या वज़े देख पा रहे हैं आप देखिए पहली बात मैं गांग्रेश पार्टी का स्पोक्स परसन नहीं हूँ अब जर्नलिस्ट और मैंने उसलिए हाद से यह सवाल किया तो मैं उसके नाते यह बता सकता हूँ जैसे अभी बेहन जी ने कहा कि यह हमारी पॉलिटिकल इस्टेट्जी है कि हम अंतिम छोड़ों में नाम लाएंगे उसी तरह एक कांग्रेश की इस्टेट्जी हो सकती है तो अपने अंतिम छोड़ों में नाम लाएं हर आत्मी अपना गेम अपने हिसाब से करता है ना दूसरे के गेम से हमको क्यों तकलीप हो वो अपने हिसाब से कौन किसको लड़ाएगा यह पार्टी तैकती है उनको जो लगता है देखिए हर पार्टी जिताओं इम्मेद्वार क कि तलाश करती है उनको कोई न विछार UW किसी चीर से मत्लब होता कहा किसका फालोवर हょ किसका जिताओं चाहिए जो जीत सकता है उसको लड़ाया जाता है चाहा भाजपा हो चाहाए कांग्रेस हो चाहाए सपा حॉन स्था हो यह पार्टी को जिताओं जो वहार को जाहिए त सब्सक्राइब की राजनीती है तभी राहूल गांदी अमेटी जोड़के वाइनाट चले गए तूब अब यह सवाल का जवाब मैं नहीं नहीं देते बिल्कुल अगर कॉंग्रेस का प्रवक्ता होता तो जरूर उससे इस बात का जवाब लेते और एक लंबे आसे बार अगर जो सस्पेंस है वो भी अभी बरकरार है अभी उम्मेदवार की घोशना नहीं हुई अमेठी में तो भारतिये जनता पार्टी ने कर दी लेकिन अभी कॉंग्रेस का पित्याश ये घोशित नहीं किया गया लेकिन राह बरेली और अमेठी में वो कौन से मुद्दे हैं श्व हमने अपने संकल्पों को पूरा किया है तो जो मदान मुंत्री मोदी जी का संकल्पत्र है वही हमारे जो भावी सांसद है उनका है तो हम अपने वाज़े पर खरे उत्रे हैं हमने जनता की हर यह मैं नहीं कह रहे हूं कि 100% सारी परिशानिया दूर हो गई है और कोई कस्ट अफ यह मैं-नती चेंती है ओज का सबसल्सकुर्ट को राजनेती आधर को बीगनार कोकल दर किनार नहीं किया जासकता है यह ऑपी मिश्री जी सें कॉमेब ले लेते हैं, ओपी मिश्र जी आकसर आपने अभी तीसरे चरण के मतदान को लेकर चुनाविया शोर काफी तेज हो चुका है, आपने पहले और दूसरे चरण का मतदान देख भी लिया, जो मतदान प्रतिशत निकल कर सामने आया, वो भी एक चर्चा का विशे बना हुआ है, और सवाल उसको लेकर भी उठाए जा रहे हैं, कि आखिर मतदाता अब घर से क्यों नहीं निकलना जाता, क्यों मतदाताओं को इन राजनेताओं के उन वादों पर भरोसा नहीं रहा, या फिर वजे कुछ और, क्योंकि भारती जनता पार्टी से अपने पक्ष में देख रह देखे, दो फेस के चुनाव हो गए है, अब अधरनिय परधानमंती जी चार सो पार की बात तहीं कर रहे है, पहला चुनाव भरस्ता चार पे था, दूसरा चुनाव दूसरा फेस जो हुआ है, वो हिंदू-मुद्धिम पे था, अब किसरा चुनाव आया है, इसमें कई अधरने हैं, अलग-अलग फेस के चुनाव होते रहेंगे, और यह अपनी-पनी उनकी अधरने हैं, खास तोर पर अमेठी और रायवरेली, जिसको लेकर चर्चा हो रही है, यहां पर किस मुद्धे के आधार पर बहुत हिस्तल तक मतदाता पहुँचेंगे? रायवरेली और अमेठी में, जो जरूरी सुविधाएं हैं, उनको लेकर मतदाता वहां का, अभी मैं पिछले दिनों गया था, तीन दिन पहले वहां बता रहे थे हैं, वो हास्पिडल भाव बंद करा दिया गया, वो बंसीगन इस्पिताल बंद करा दिया गया, यह बंद क वहां का मतदाता करेगा, लेकिन जो वहां की फीड़ बैक है, उसमें तो यही है, कि उनका शीदे शीदे लोगों के जवाब था, यह ऐसा हमारा प्रतियासी जो ना को मक्षी नहीं बैटने देता है, इस से कोई मिल नहीं सकता है, अब उसका निरणे, वो कितना पापुलन ह यह मेरा अपना चर्चा के भी से नहीं है, वो तो समस्याएं भी मद्दाताओं के दिमाग में हैं, मोदी जी की गारंटी के साथ राभूल गांदी जी की निया यात्रा और निया की जो गारंटी है, वो भी जुड़ी है, और आम आदमी की जो समस्याएं हैं, वो भी जुड करते हैं उस दावे और वादे के आधार पर जंता के बीच जाकर वोट के अपील करते हैं अब कौन किसकी कसोटी पर कितना खरा उतरना है ये देखना बेहत दिल्चस्प होने वाला है तेसरे चरण के मतदान को लेकर लगातार राजनितिक दल है जो चुनावे पिचार पिसार में जुटे हुए हैं मतदाताओं को रिजाने में जुटे हुए हैं शुक्रिया आप दोनु महमानों का इस सर्चा में शामिल होने के लिए लगातार कॉंग्रेस जो है गड़ रहा और अमेठी और रायबरेली को लेकर जो सस्पेंस है वो अभी भी बरकरार है अब देखना से प्रियंका गांधी वाडरा को उतारा जाता है या उनके पती को उमिद्वार बनाया जा सकता है इस पर भी सस्पेंस बरकरार है लाकि भारती जनता पार्टी ने भी रायबरेली में अपना प्त्याशी घोशित नहीं किया है इसी के साथ दो हजार चुनावी माहौल में इ देखते रहें के नियोस इंडिया